राधे राधे जी, आप सबको दास दीपक की प्रेम भरी राधे राधे। आज दास दीपक आप सबके समक्ष एक भक्त के सवाल का जवाब लेकर यहाँ पहुँचा है। गुरु गोविंद की कृपा से, संतों के आशीर्वाद से दास उस भक्त का जो कि बिहार का नाम अंकित है, उसके सवाल का जवाब देने की कोशिश करेगा। और मित्रों, मैं आपसे विनती करता हूँ, हाथ जोड़ के अनुरोध करता हूँ, इस सवाल को और इसके जवाब को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ताकि जिसका भी ये सवाल हो, इससे संबंधित सवाल हो, उसको दास द्वारा जो प्रभु आप तक पहुँचा रहे हैं, जन जन तक पहुँच सके, उसकी सोच को एक नई दिशा मिल सके। मैं नहीं बोल रहा, मेरे गोविंद बुलवा रहे। तो सवाल यह है कि जब भी मैं नाम जप माला करता हूँ तो कभी कभी गुस्सा बहुत आता है, मन माला से भटकता है। तो उसका जवाब यह है कि माला करना, माला एक वो एंटीवायरस है, जैसे आप कंप्यूटर में देखते हैं, मैं पहले एग्जांपल दे रहा हूँ, कंप्यूटर में वायरस वायरस आता है तो एंटीवायरस डालें तो सारा वायरस खत्म हो जाता है। तो हरि नाम सारे पापों का नाश करने वाला है। तो जब आप माला जपते हैं तो अनंत जन्मों के जो हमारे पाप अंदर हमारे भीतर विद्यमान हैं, जो हमसे पाप से ही पाप करवाना चाहते हैं। एक बात यह क्लियर कर दूं, अगर आज हम नाम जप कर रहे हैं, माला कर रहे हैं, तो ये मत सोचना आपका कोई पुण्य जागृत हुआ है। नहीं, ये आहेतु श्री जी की, राधा गोविंद की, सीताराम की कृपा हुई है जो उन्होंने आपको थामा और कहा चल अब मेरा नाम जप कर। और संगत वो भक्तों से जोड़ते हैं, जिस पे हरि का दिल आता है पहले भक्तों से जोड़ते हैं, फिर भक्तों के साथ संतों से, संतों के द्वारा गुरुओं से, गुरु द्वारा भगवान की हमें प्राप्ति होती है। तो आप ये सोचते हो कहीं मैंने सुना है, कई हरि भक्त बोलते हैं अरे हमारे पुण्य जाग गए, हमें ब्रजवास मिल गया। पुण्य जागने से ब्रजवास नहीं मिलता, आहे, आहेतु कृपा होती है। हम सब मलिन पतित हैं, कोई दूध का धुला नहीं है संसार में, ये बात आप समझ लीजिए। क्या वो गलतफहमी है, अरे हमने पाप भोग लिए अब पुण्य जाकर तो ब्रजवास मिला। नहीं, बड़े से बड़े पापी को भी ठाकुर जी राधा रानी ब्रजवास देती हैं, जिस पर श्री जी की आहेतु कृपा हो जाती है, गोविंद उसको अपने ब्रज में ले आता है। तो ये बात तो दिमाग से निकाल देना कि आप माला कर रहे हो, ब्रजवास कर रहे हो तो ये आपके पुण्यों का प्रताप है। नहीं, ये श्री जी की आहेतु कृपा है। तो बच्चे का सवाल था कि मेरा मन भटकता है, तो क्या होता है, हरि नाम से जाने से जो अंदर के पाप हैं, जो पाप हमसे और पाप कराने की प्रेरणा देते हैं, क्योंकि पाप से पाप ही होगा, किसी रूप में होगा, हर इंसान के कर्म अनुसार उसका पाप भोगना होता है, कर्म भोगना होता है, पाप के रूप में, पुण्य के रूप में। तो वो पाप हमें नहीं चाहता हमारा उद्धार हो, इसलिए जब वो हरि नाम अंदर जाता है, हम नाम जप करते हैं, माला करते हैं, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, तो वो माला का अंदर जैसी वाइब्रेशन होती है, वो माला से वो पापों का नाश शुरू हो जाता है। और वो पाप नहीं चाहते इसका उद्धार हो, इसलिए हमारा मन विचलित करते हैं, हमें गुस्सा ले आते हैं, हमें अतीत में ले आते हैं, अरे फलाने ने ये कहा था, अरे फलाने ने वो कहा था, अरे उससे ये लेन देन है, अरे क्यों कर रहा है, मतलब मन में ऐसे भाव पैदा कर देते कि इंसान हार थक के माला छोड़ देता है, अरे यार इसे तो ना ही करो, मन विचलित हो रहा है क्योंकि वो नहीं चाहते। लेकिन यहाँ प्रभु भी परीक्षा ले रहे थे। प्रभु देखते हैं, मैं देखता हूँ मेरे भक्त को मेरे नाम पर कितना विश्वास है। याद रहे, कलयुग केवल नाम आधारा। प्रभु अपनी शक्ति के साथ कलयुग में अपने नाम में ही समाहित है। आप राम बोलते हो, कृष्ण बोलते हो, अरे प्रभु अपने ताकत, सॉरी बल का, अपने सारी पावर सहित, बल पावर सारी कृपा सहित अपने नाम में समाहित है। सबसे बलवान है हरि का नाम, सारे बड़े से बड़े पापों का नाश करता है। ये बात आप याद रखना, सबसे पावरफुल नाम है, बलवान, ताकतवर, जो बड़े से बड़े पापों का नाश करता है, बड़े से बड़ी विपदा को हरि नाम हर लेता है। तो आप ये समझ लो वो क्या करते हैं, प्रभु लीला करते हैं, लीलाधर है। अब आप देखो टेंथ के बोर्ड के पेपर होते हैं तो लेकिन उससे पहले प्री बोर्ड भी होता है, क्लास टेस्ट होते हैं ना, तो इसलिए प्रभु आपका टेस्ट लेते रहते हैं। देखो माया द्वारा लेते हैं कि इसका मन भटका के देखता हूँ, हालांकि पाप भी माया का रूप है, तो इसका मन भटका के देखता हूँ ये क्या करता है, मुझ पर विश्वास करता है, छोड़ देता है। और यही आपको संयम का दामन थामना है, हरि नाम का दामन थामना है, अपने हरि पे विश्वास रखना है, उनका लगातार निरंतर नाम जप करना है। जो माला पे करते हैं वो भी बढ़िया, जो माला पे नहीं करते हैं, भीतर करते हैं वो भी बढ़िया, लेकिन विचलित नहीं होना है। ये भक्ति की राह है, संयम से और प्रभु के नाम का दामन थाम के आगे बढ़ो। यकीन मानो प्रभु की अहेतु हम पे कृपा बरस रही है, तभी आज आपकी परीक्षा हो रही है, ये याद रखना। तो इसलिए कभी भी विचलित मत होना। इसको नई तरीके से समझो, जैसे जैसे फिल्मों में दिखाते हैं ना, एक बहुत बड़े विलन होते, गुंडे होते, लेकिन कोई वहां पे एक ईमानदार पुलिस वाला हो जाता है तो उसको मारने की कोशिश की जाती है, उसका ट्रांसफर कराने की कोशिश की जाती है। क्यों? क्योंकि वहां से सारे गुंडों को नाश कर देगा। इसी तरह जैसे हरिनाम भीतर जाता है, वो पाप विचलित करते हमें, हटा दे इससे, ये गलत है, मतलब हमें विचलित करते हैं, माला ना जपे। आपने बस यही संयम का दामन थाम रखा है कि मैं सही दिशा में जा रहा हूं। इससे हमें प्रभु ये बताते हैं कि घबरा मत, तो सही दिशा में जा रहा है, क्योंकि परीक्षा उसी की होती है जो उसके काबिल होता है। आज हम हरि नाम कर रहे हैं तो परीक्षा भी हमारी होगी। तो ऐसे भाव में विचलित मत होना, हरि का दामन थामे रखना, और हरि ही हमारा सहारा है। फिर हमेशा एक बात बोलता हूं, हम इस धरती पर श्री हरि का अंश है, उनका वंश है। तो समझ लीजिए हमारी मैन्युफैक्चरिंग कौन कहाँ हुई है, श्री हरि द्वारा। तो हमारे पापों का निवारण भी हरि करेंगे, दुखों का निवारण भी हरि करेंगे। इसलिए जपले हरि का नाम रे, रे हरि ही आए काम रे। जपले हरि का नाम रे, हरि ही आए काम रे। जो दुख संकट में साथ निभाए वो हरि नाम रे। ये बात याद रखना, जपले हरि का नाम रे। सिर्फ हरि ही हमारे दुखों का निवारण कर सकते हैं, हमारे सारे पापों का नाश कर सकते हैं। इसलिए भक्ति मार्ग में विचलित मत हो। ये छोटी मोटी परीक्षा आएगी, गोविंद से कहो गोविंद परीक्षा लो, हम भी आप ही के हैं, आप ही का नाम जपते जपते ये परीक्षा को पार कर लेंगे और पास हो जाएंगे। जय जय श्री राधे। थिंक पॉजिटिव, रहो पॉजिटिव, जियो पॉजिटिव। जिंदगी झकास, बाकी सब बकवास। भक्ति में रहा करो, राधे राधे जपा करो, इसलिए विचलित होने की जरूरत नहीं है। उम्मीद करता हूं दास के द्वारा बताई गई बात आपको अच्छे से समझ आई होगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए सवाल के जवाब के साथ। तब तक के लिए जय जय श्री राधे, राधे राधे ब्रज वास राधे राधे श्याम सीताराम।